कदाचित युद्ध में भी ये इतना प्रलाप करेंगे के इनके शत्रू शस्त्र उठाने से पूर्व ही मूर्चित हो जाएंगे बजाई है राजकुमार बालाओं के मनुरंजन के लिए बादक तो क्या खदाचित नर्तक भी बन जाएंगा अंगराट अर्जन पहाँ बन जाएंगे झाल झाल यह क्पो प्रचश में खान्सादिक्षा कुछते दोरा हम टे मैं यह कोरा में यह कुछते ऑला करते को कुछते को अजय को तर बता हुआ है अजए बता है आद्भोत विरावादन किया ब्रहता आर्जन लुके सिर्णन किया ते सिर्णन मैं औरत्रियों किर संडुम अन्यवादकों को भी दान देदो दुशासन मित्र कर्ण तुम भी कोई वादे बजाते हो मैं मुझसे प्रश्ण भी किसी और ने किया होता मित्र तो मैं उसे अपना अपमान समझता एक सच्छे धनुर्दर के लिए तो प्रतंचा की टंकार ही संगीत होती है कि अधार्थ कहां मित्र ये तो कुर्वंच के शौरे को लांचन लगा रहा है ट्रियो दन् अर्जुन ने कल ही तुम्हें अपने तीरों से भूमी में जड़ दिया था उसका विस्मरन हो गया अर्जुन ने मुझे तीरों से बांधा था मेरे मित्र कर्ण ने एक ही तीर से सारे बंधन काट दिये थे उसका विस्मरन हो गया ब्रहता भीम एक चुहा भी अपने दातों से बंधन काट देता है उससे वो प्योगी बनता है योद्धा नहीं अंगराई आप होंगे बड़े धनुर्धर पर वाद विवाद में आप प्रियप पांडु पुत्रों से नहीं जीत सकते कोई टनकार करता है तो कोई हुंकार कदाचित युद्ध में भी ये इतना प्रलाप करेंगे के इनके शत्रू शस्त्र उठाने से पूर्व ही मूर्चित हो जाएंगे बजाई है राजकुमार बालाओं के मनुरंजन के लिए बादक तो क्या कदाचित नर्तक भी बन जाएंगे क्था ख़र्ण है बन्युर्ण क्दाचित चार्ण क्दाचित अजये बन्युर्ण झाल झाल यह आप क्या कर रहे हैं राज कुमार अरजुन मैं बताता हूँ महा महीम कुमार अरजुन इस राज के अतिथी का अपमान कर रहे हैं एक राजा जिसकी संदी है हस्तिनापुर के राज जी के साथ उसके सामने शस्त्र निकाल कर संदी तोड रहे हैं अब शायद कुमार अरजुन गांदा राज के सामने भी शस्त्र उठाएंगे सावधार बहाराज धृत्राष्ट पधार रहे हैं संजाई यहां क्या हु रहा है महराज धर्म छत्रदारक, महाज्यानी, महामंत्री विदुर नियाय करने वाले हैं कुमार अरजुन ने अंगराज के सामने शस्त्र उठाया है राजा के आधेश के बिना राज की संदी तोडने का अपराद किया है कुमार अरजुन ने अवश्य मजाग कर रहा होगा अरजुन किन्तु प्रिय गांदारी अंगराज करन कुमार अरजुन के न तो मित्र है और ना ही भाई अंगराज करन के साथ मजाग करने का उन्हें कोई अधिकार नहीं है ये तो बहुत बड़ा पराद किया तो मिया अरजुन परंतु ताच्री मौन रहो मौन रहो तुमने अंग देश से शत्रुता कर ली हस्तनापुर के लिए युद्ध को न्योता दे दिया बिनादेश के मैं अंगराज से बिंती करता हूँ कि वे हस्तनापुर को क्षमा करते मैं एक व्यक्ति के कारण महाराज कुप कारण को नहीं भूल सकता महाराज परार्जन को कोई दंड तो मिलना ही चाहिए पिता श्री इस अपराज के लिए एक ही दंड है समाग्रकुर राष्टर से निश्कासत कर देना इसकासत कर देना पराज पराज पराज